Hi everyone, welcome to khana khazana kitchen channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी सी, यम्मी सी, बहुत ही कम मसालों में बनकर तैयार होने वाले आलू baingan ki sabji की रेसिपी लेकर आई हूँ। हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी, बहुत ही फटाफट से बस 10 मिनट में ये सब्ज़ी आपको बनकर तैयार मिलेगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिएगा, बहुत ही यम्मी लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बनाने के लिए मैंने ये baingan को देखिए इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। छोटे-छोटे baingan थे तो मैंने इस तरह से बीच में से पीस करके इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए और इसे पानी में डाल दिया है, क्योंकि baingan हमारे काले हो जाएंगे अगर हम पानी में नहीं डालेंगे तो, और इसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज हो जाते हैं काले होने पे। तो इसे हमें काटते समय ही पानी में ही इसे कट करना है। और ये मैंने आलू कट कर लिया है। आलू को भी मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट किया है, जिस तरह से हमने baingan को कट किया है। दोनों को हमें इक्वल करना है। आलू और baingan जिस तरह हम baingan का पीस करेंगे उसी तरह आलू का भी पीस हम करके तैयार करेंगे। तो इन दोनों को हमें साइड में रख लेना है। तो चलिए इन दोनों को साइड में मैंने रख दिया है। इक्वल करेंगे फ्रेंड्स, मैं आपको बता रही हूँ दोनों का साइज इक्वल रखना है, baingan और आलू दोनों। तो इनको साइड में रखते हैं और मसाले देख लेते हैं। तो मसालों में मैंने लिया है ये जीरा आधा चम्मच, तड़का देंगे, और ये हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और लहसुन। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको चाहिए, और लहसुन भी स्किप कर सकते हैं आप, चाहें तो डालें वरना स्किप कर दें। ये मैंने कढ़ाई रख दिया है, गैस ऑन कर देंगे और गैस पे दो चम्मच ऑयल डालेंगे कढ़ाई में। छोटा चम्मच मैंने दो चम्मच ऑयल डाला है, बड़ा चम्मच हो तो आप एक चम्मच डालिएगा। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें जीरा डालेंगे, तड़का लगाएंगे। जीरे को अच्छी तरह से तड़कने देंगे, हल्का सा लाल होने देंगे। तो जीरा हमारा अच्छी तरह से लाल हो गया है, आप लोग देख सकते हो इसका कलर जो है चेंज हो गया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे लहसुन। लहसुन को हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से रोस्ट होने देंगे, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे इसे। तो ये देखिए इसका भी कलर जो है चेंज हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा कलर चेंज करना है। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर दीजिएगा फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा लगे तो मिर्च कम डालिएगा। मैंने थोड़ा चटपटा बनाने के लिए मिर्च को ज़्यादा डाला है। तो ये देखिए मिर्च भी हमारी अच्छी तरह से भून चुकी है। अब कड़ी पत्ता डालेंगे, कड़ी पत्ता को भी एक सेकेंड के लिए रोस्ट करेंगे। तो देखिए कड़ी पत्ता भी हमारा रोस्ट हो गया। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे आलू जो हमने कट कर कर लिया था। इस तरह आलू डाल देंगे इसमें और इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भुनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। हाँ फ्रेंड्स, इसके ऊपर जब तक कि एक लाल कलर की कोटिंग ना आ जाए तब तक हमें इसे भूनना है।
तो ये देखिए, आप देख सकते हो इसका कलर जो है धीरे धीरे चेंज हो रहा है। बस इतना ही करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपने बैगन को। बैगन मैंने इसमें डाल दिया है। हाई फ्लेम पर ही फ्रेंड्स सारे प्रोसेस करेंगे, क्योंकि आलू भी हमारा पानी छोड़ेगा अगर स्लो कर देंगे तो, और बैगन भी हमारे पानी छोड़ देगा। तो इसके लिए हाई फ्लेम पर ही इसे अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि ये हल्का सा रोस्ट ना हो जाए, इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो आप लोग देखेंगे धीरे धीरे इसका कलर जो है चेंज हो रहा है और पानी भी नहीं है इसके अंदर, क्योंकि हम इसमें हाई फ्लेम पर कर रहे हैं। नहीं तो लो फ्लेम पर करेंगे तो बैगन भी हमारा पानी छोड़ देता है। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, आलू भी अच्छी तरह से भुन चुका है, बैगन भी भुन चुका है। आलू भी लाल कलर का कोटिंग आ गया है आलू पर और बैगन पर भी। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ दो टमाटर। टमाटर को भी हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे एक मिनट के लिए, जब तक कि ये हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए हमारा बैगन। फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी और टेस्टी बनकर तैयार होती है ये सब्ज़ी, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस सब्ज़ी को। तो ये देखिए बैगन हमारा, आलू, टमाटर सब सॉफ्ट हो गए, टमाटर हमारे अच्छी तरह सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसके अंदर थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हम लेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर पाव चम्मच के करीब, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। मैंने इधर एक चम्मच के करीब नमक लिया है। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। बस इतने ही मसालों में हम अपनी सब्ज़ी को जो है बनाकर तैयार करेंगे फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं यूज़ करेंगे इसके अंदर। तो देखिए इसे मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम कर देंगे इसे कवर ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। तो चलिए लीड लगा लेते हैं। ये देखिए मैंने ढक्कन लगा दिया है। अब इसे दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही पकने देंगे। तो दो मिनट हो गए फ्रेंड्स, चेक कर लेते हैं। तो दो मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है। इसका कलर चेंज हो गया है, सारी चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। आप लोग देख सकते हो, मैं आप लोगों को एक कट कर कर भी दिखाती हूँ आलू। ये देखिए आलू भी हमारे अच्छे से कट हो गए हैं, बैगन भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो हमारी सब्ज़ी जो है अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे हरा धनिया, जिससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और देखने में भी अच्छी लगेगी हमारी सब्ज़ी। तो ये मैंने इसमें खूब सारा हरा धनिया डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं।
तो मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे करेंगे हम सर्व। तो सर्व करने के प्रोसेस पे चलते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये सर्व कर लिया है। हमारे आलू baingan टमाटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। लग रही है ना कितनी टेस्टी और यम्मी। फ्रेंड्स, आप लोग ने देखा कितना कम समय में कितना जल्दी और फटाफट से हमने मसालों में बनाकर तैयार किया है। आप लोग इसे दाल, चावल, पूड़ी, सब्जी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही यम्मी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो video को like कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ bail icon दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी और एक नई video के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care friends.